उडिंस की हुई बिग बॉस के घर में इंट्री होटिल की तरह सजाया गया बिग बॉस का घर टीवी रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 15 में फिनाले से ठीक पहले जनता बिग बॉस के घर में पधारी है और अचानक हुई इस entry से घर के सभी सदस से आश्चर चकित रह गए दरसल लाइफ फीट के मताबिक घर को होटेल की तरह सजाया गया है और घर के गार्डन एरिया में होटेल का रिसेप्शन बना हुआ है स्विमिंग पूल को भी सजाया गया है मुख्य द्वार के पास कांच की एक केबिन बनाई है और वहाँ धेर सारी चेर रखी है उस चेर पर बिग बॉस की ओडियन्स जो बाहर से आई है वो बैठे हुए दिखाई दिये है दरसल लंबे समय के बाद बिग बॉस के घर में ओडियन्स की एंट्री दिखाई गई है पिछले साल लॉकडाउन की वज़े से ओडियन्स की एंट्री फिनाले वीक में नहीं हो पाई थी घर के सदस्यों की जब जर्नी बिग बॉस के घर में दिखाई जाती है उस समय ओडियंस को भी बिग बॉस के घर में बुलाया जाता है लेकिन लॉकडाउन की वज़े से वो परमपरा टूट सी गई थी और इस बार उस परमपरा को कायम रखने की कोशिश की गई है लेकिन ओडियंस काच की बनी कैबिन में है और कोवीड 19 के गाइडलाइन का पालन किया जा रहा है ओडियंस के सामने घर में मौझूद सदस्य टास्क परफॉर्म करते हुए नजर आये हैं बिग बॉस के घर को होटिल की तरह सजाया गया है लाइफ फीड में तेजस्वी करण का मसाज करते हुए और शमिता प्रतीक का मसाज करते हुए नजर आयी है ओडियंस अपने पसंदीदा कंटेस्टेंस को देख कर काफी उतसाहित दिखाई दिए जनता ने धेर सारे सवाल भी किये हैं प्रतीक ने जैसे ही मसाज के लिए अपनी शर्ट उतारी उन्हें देख कर दर्शक काफी उतसाहित दिखाई दिए इतना ही नहीं करण तेजस्वी के साथ बहुत फनी अंदाज में टास्क करते हुए ओडियंस के सामने नजर आये हैं कुल मिलाकर घर का माहौल दिल्चस्प बना हुआ है ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि ओडियंस का आना कंटेस्टेंस के लिए भी फाइदे मन्द साबित होने वाला है तास्क के दोरान क्या कुछ हुआ आडियन्स ने कंटेस्टेंट्स से क्या सवाल पूछे और कंटेस्टेंट्स ने किस तरह से जवाब दिया है ये अपकमिंग एपिसोड में पता चल पाएगा बिग बॉस से जुड़े इसी तरह की खबरें लगतार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक लिया कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुचाएं